असलाम लेकूं टेर स्टुडेंट टोड़े स्टार्ट टेंथ क्लास मैच लेक्चर आज हम नहीं एक्सरसाइज की जाने पढ़ेंगे तो नहीं एक्सरसाइज नमारी कौन सी है 1.4 अब इसमें जो हम लोग एक्वेशिंस को सॉल्व करेंगे वो सारी की सारी कौन सी है क्या ना एक्वेशिंन इन्वल्वीं इक्सप्रेशन अद eer रैडिकल साइन लेट सीग्जेम्पल में आपको बताता हूं रेडी कल एक्वेशिंट की अगर हमारे पास यह ए एक्स ऑन इस Воन इस एक्वेशिंट ब्लस अंडू स्च्टेयर प्लस तो एक्स यह एक्वेशिंग तुस ए है same type of radical equation radical equation तो एक जैसी होती है लेकिं कुछ questions होते हैं जो एक जैसे होते हैं same type की होते हैं तो उनको आज हम solve करेंगे तो let's start exercise 1.4 का question number 1 अब उसमें अगर आप देखें तो हमारे के question जो है वो है 2x plus 5 question number 1 2x plus 5 is equal to under root 7x plus 16 under root 7x plus 16 अब इस तरह की जो question है मैं आपको पहले बता दूँ कितने question है वो almost आप लोगों के 4 question इसी type के हैं कि एक side पे expression square root में आएगी और एक side पे आपके पास जो है वो without square root आएगी without radical sign आएगी तो इसको करने के लिए सबसे पहले तो हमारे पर radical sign खतम होना चाहिए उसको खतम करने के लिए हम क्या करते है scaring on ball side मैं एक दमा लिखूंगा बार बार नहीं लिखूंगा आप लोग लिख सकते हैं जब भी आपने लिखना है scaring on be a stand for ball side तो अगर आप देखे हैं मैं तोड़ा सब्सक्राइब change कर रहा हूं 7x plus 16 का whole square is equal to 2x plus 5 का whole square ठीक है तो जब 4x square plus 25 plus 20x अब आप लोग 10th class में तो आप ड्रेक्ट फार्मला उपन करेंगे वह step by step ना भी करें तो कोई मसला नहीं है कि एका स्केर बीका स्केर प्लस 2ab मैंने वहीं किया है 2x minus 7x plus 25 minus 16 is equal to 0 तो 4x square plus 13x और प्लस अब 25 में से मारे पास 16 जाएगा तो मारे पास कितना बचेगा 25 माइनस 16 में मारे आ रहा है 9 9 is equal to 0 अब quadratic equation बन गी है तो यहां से आपके वही काम है जैसे आपको असानी हो factorization completing square and क्या नाम है formula quadratic formula क्योंकि mention नहीं है कि आपने किस तरह solve करना है तो आप देखें 4 9 ता 36 36 का pair बनना चाहिए कि 39 तो यही pair बन रहा है 4 और 9 का तो बना लेते हैं 4x plus 4x square plus 9x plus equal to 0 के 9x plus 4x अब इसमें से अगर आप देखें common क्या आ रहा है आपके पास common आ रहा है x तो यहां से common आ रहा है plus 1 then 4x plus 9 is equal to 0 तो दो पेर हमारे पास आगे x plus 1 and 4x plus 1 9 equal to 0 तो यहां से आगर आप देखें x plus 1 हमारे पास किसके को आया 0 के 4x plus 9 is equal to 0 x की value आगी minus 1 and x की value आगी minus 9 by 4 it means इसका solution set हमारे पास क्या हुआ minus 1 and minus 9 by 4 ठीक है तो यह आपका question number 1 अब इसी मैंने कहा है पहले 4 parts रहा है वह इसी type की equation हैं तो आप second part अगर आप देखें second part में आपके बाद under root x plus 3 under root x plus 3 is equal to 3x minus 1 3x minus 1 यहां पे भी वही गाम है scanning और बहुत साइट दे हम करेंगे scanning on wall side तो x plus 3 का whole scale 3x minus 1 का whole scale x plus 3 का whole scale 3x minus 1 का whole scale यहां पे scale root under root से कर जाएगा x plus 3 is equal to यहां पे again formula 9x square plus 1 minus 6x ठीक है तो quantity equations बनगी थोड़ा से shifting करेंगे 9x square minus 6x minus x plus 1 minus 3 is equal to 0 तो देखे 9x square minus 7x minus 2 is equal to 0 अब factorization अगर इसकी देखे हैं सान है 9 to the 18 18 का पेर बनाना है के 7 तो यही पेर है 9 में से 2 अगर आप सब्रेक्ट भी करें तो 7 आ रहा है तो इसका मतलब यही पेर हम यूज करेंगे 9x square minus 9x plus 2x minus 2 is equal to 0 minus का 18 minus 9 में से plus 2 minus का 7 तो इसमें पेर में से आपके पास common क्या आ रहा है 9x common यहां पे आपके पास क्या रहे देगा x minus 1 plus 2 common x minus 1 is equal to 0 तो आपके पास पेर आए 9x plus 2 and second pair आगे x minus 1 is equal to 0 इसका मतलब है 9x plus 2 equal to 0 and x minus 1 equal to 0 x की वैलिव आपके पास क्या आगी minus 2 by 9 और x की वैलिव आपके पास क्या आगी 1 इसका मतलब है आपके पास जो solution set आया है वह है minus 2 by 9 and 1 अब इसमें एक और चीज में आपको बता दूं कि इसमें एक चीज़ आप कर सकते हैं कि जैसे आपकी बुक में इसमें क्या किया हुआ है कि जो answer आते हैं उनको इस equation में पूट करते हैं जिसे checking कहते हैं जो answer आते हैं पहले आप x की जगा minus 2 by 9 पूट करें ठीक है और उसका आप देखें equal answer आता ही नहीं आता दोनों साइड पे अगल आता है तो वह आपके roots okay है और इसी तरह second value जितने आपके answer आपने equation में पूट करें left-hand side or right-hand side निकाल लिए checking में और अगर आपके ऐसा answer है जो इसको satisfy नहीं कर रहा तो उसे extraneous root बोलते हैं क्या बोलते हैं extraneous root वह आप solution set में नहीं लिख सकते हैं लेकिन यह काम आपने तब करना होता है कि आपको अगर mention क्या हो क्या आपके question में लिखा हो है कि solve equation and also checking के check भी करें आप लोग तो फिर आप कर सकते हैं otherwise अपनी satisfaction के लिए आप यह काम कर सकते हैं तो अब इसी टाइब के question हमारे पास वोड़ा है question number 3 वो हमारे पास है 4x is equal to 4x is equal to square root 13x plus 14 13x plus 14 minus 3 अब इसमें थोड़ा सा हुम आगे question दिया कोई बात नहीं आप square root वाली value radical वाली value एक तरफ expression रहने दे बाकी value तो एक तरफ रहने दे इसको मैं यहां लिख देता हूं 13x plus 14 is equal to क्या होगा 4x plus 3 यानि के 3 उदर जाके क्या हो गया plus देखें वही question बनगे question number 1 and 2 की जगा again हम क्या करेंगे skating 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 on both side तो 13x plus 14 का whole square is equal to 4x plus 3 का whole square यह radical sign से कट गया तो 13x plus 14 is equal to 16x square plus 9 plus 24x अब simplification हमने करनी है इसकी तो देखें 16x square plus 24x minus 13x plus 9 minus 14 is equal to 0 तो अगर आप देखें यहां पे 16x square और यहां पे हमारे पास क्या आएगा plus 11x और यहां पे हमारे पास क्या आएगा minus 5 is equal to 0 ठीक है अब 16 into 5 हमारे पास क्या होता है 80 तो 80 का ऐसा पेर बनाना है कि हमारे पास 11 आए तो अगर आप देखें 16 into 5 18 होता है तो हमारे पास 16 minus 5 भी तो 18 ही 11 होता है तो इसका मतलब यही पेर हमारे पास suitable है तो हम लिखेंगे इसको किस तरह 16x के प्लस का 16x minus का 5x minus 5 is equal to 0 देखें minus का 80 आजएगा और 16 में से minus 5 के प्लस का 11 आजएगा तो अब इस में से आप लोगों कोने common नकालना है 16x बागी आपके बतर हैं x plus 1 minus 5 common नकालना है x plus 1 equal to 0 इस मेंस x plus 1 का पेर आगया और 16x minus 5 is equal to 0 दो पेर आगये तो x की वैल्यू के आई x plus 1 भी equal to 0 है और 16x minus 5 equal to 0 है तो x की वैल्यू आगी minus 1 और x की वैल्यू आगी minus 5 by 16 तो solution set अगर हम इसका लिखें वो आ रहा है minus 1 and minus 5 by 16 यह हमारे पास इसका solution set आ गया अब इसी type का हमारे पास last question है question number 4 same to same यही चीज़े हैं यह एक type की question थे तो मैंने complete कर आने हैं आपको आज तो देखते हैं question number 4 में उसने कौन सी radical equations दी हुई है हमें इस type की 3x plus 100 under root 3x plus 100 is equal में हमारे पास क्या है minus x minus x is equal to 4 ठीक है इसमें भी question number 3 का गाम किया उसने तो हम इसको पहले simplify कर लेते हैं 3x plus 100 is equal to 4 plus x ठीक है 4 plus x अब square root scaring करेंगे sorry scaring on both side तो देखें आप 3x plus 100 का whole square is equal to 4 plus x यह x plus 4 का whole square यह cutting होगी 3x plus 100 is equal to x square plus 16 plus 8x ठीक है अब simplification है थोड़ी सी x square plus 8x minus 3x plus 16 minus 100 is equal to 0 तो देखें x square plus 5x minus अब 100 में से मारे पास 16 जाएगा हमारे पास क्या आदेगा 84 is equal to 0 84 अब 84 का हमने pair बनाना है कि हमारे पास 55 अब इसके लिए आपको तोरी सी करनी पड़ेगी कि 84 का कौन सा pair बनेगा हमारे पास क्या है 4 पे अगर हम करते हैं 4 2 दा 8 4 1 दा 4 3 7 दा 21 7 1 दा 7 अगर आप देखें इस pair को मैं combine करूं 4 3 दा 12 और 7 12 इंटो 7 84 और 12 में से अगर आप 7 निकाले तो हमारे पास क्या बच्छता है 5 हमारे पास क्या बच्छता है 5 तो pair बन गया हमारे पास x square plus 12x minus 7x minus 84 is equal to 0 x common x plus 12 minus 7 common x plus 12 is equal to 0 then x minus 7 एक pair आगे आपके पास and x plus 12 एक pair आगे आपके पास तो x minus 7 equal to 0 and x plus 12 equal to 0 x की value आगी 7 x की value आगी minus 12 तो अगर आप इसका solution set लिखेंगे without checking तो 7 और minus 12 दोनों इसमें आजएंगे ठीक है यह आपके पास इसमें solution set तो यह आज के lecture में हम लोगों ने exercise 1.4 start की new exercise थी radical equations के बारे में तो पहली चार जो question थे वो एक time के radical equations थे उसको हमने attempt किया तरीका वही है कोई पुश्किल चीज़ नहीं है क्या ना में quality equation में रियूस होती है उनको आगे आपकी मर्जी है formula से solve करें factorization से solve करें ब्लेटिंग स्केर से आपने answer निकालने और एक चीज़ मैंने आपको बदाई checking की वह कर question में attention होगा या अपनी satisfaction के लिए आप लोग कर सकते हैं और उसमें जो उसको satisfy नहीं कर रहा answer वह आपका extraneous root आता है solution set में ना लिखे तो next lecture के लिए जाज़ चाहते हैं